नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा हाजिर हूं आप सभी के सामने आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजनीति में करियर बनाने के लिए क्या-क्या योग कुंडली में होने चाहिए, कौन-कौन से ग्रह सपोर्ट करते हैं, कौन-कौन से भाव मजबूत होने चाहिए कुंडली में, जिससे कि आप राजनीति में कदम रख सकते हैं और राजनीति में एक सफल करियर आप बना सकते हैं। जो भी राजनेता हुए हैं, जो भी सफल राजनेता हुए हैं, उनकी कुंडली में क्या ऐसे योग थे कि वो राजनीति में इतने ज्यादा ऊपर तक जा पाए। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि क्या विशेष संयोग बनता है कुंडली में, क्या विशेष योग बनते हैं कुंडली में जो कि आपके करियर को राजनीति में एक दिशा देते हैं। सबसे पहले कुंडली में आप छठे घर को, सातवें घर को, दसवें घर को और ग्यारहवें घर को जरूर देखिए। छठे घर से आप सीधी बारहवीं दृष्टि पड़ती है, बारहवें घर पर, सातवां घर पहले घर पर दृष्टि डालेगा, दसवां घर आपका चौथा घर पर और ग्यारहवां घर आपके पांचवें घर पर दृष्टि डालेगा। और दसवां घर और ग्यारहवां घर विशेष रूप से यहां पर देखा जाना चाहिए। तो इन ग्र-, इन घरों के, इन भाव को देखने पे यहां पर आप अगर एक भी भाव यहां पर मजबूत है या उच्च का कोई ग्रह बैठा हुआ है तो आप सत्ता में जाने के लिए कहीं ना कहीं अपने कदम यहां पर बढ़ा सकते हैं। स्पेशली जैसे मैंने कहा, दसवां घर बहुत ज्यादा कर्म का घर होता है, दसवां घर राजनीति का घर होता है। दसवें घर में अगर कोई मजबूत ग्रह उच्च का होकर बैठा है तो जरूर आपको राजनीति में कदम बढ़ाना चाहिए। बिना किसी हिचकिचाहट के आप राजनीति में जा सकते हैं और एक सफल करियर की तरफ आप यहां पर बढ़ सकते हैं। छठा घर सेवा भाव होता है, छठा घर सेवा का घर होता है। छठे घर में अगर कोई मजबूत ग्रह बैठा है मतलब कि आप जन कल्याण का काम कर सकते हैं और जन कल्याण के काम के लिए आप राजनीति की तरफ कदम बढ़ा सकते हैं। सातवां घर और दसवां घर एक दूसरे से संबंध का घर होता है। सातवें घर का दसवें घर से संबंध होता है, इस कारण से सातवां घर देखना अनिवार्य बन जाता है। सातवें घर को हम नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। गुरु नौवें घर में शुभ प्रभाव देते हैं। आप सभी ने देखा होगा कि राजनीति के लिए सूर्य और गुरु को प्रबल माना जाता है। राहु का सहयोग मिल जाए तो और अच्छा हो जाता है। और नौवें घर में अगर गुरु हो जाएं तो वो शुभ प्रभाव देते हैं। इसी कारण से नौवें घर को भी यहां पर जरूर देखना चाहिए। दसम घर मतलब कि दसवां घर और दशमेश का संबंध सातवें घर से होता है। तो अब आपको समझ में आ गया कि क्यों हम 6, 7, 9 और 10 को यहां पर काउंट कर रहे हैं। तो किस प्रकार से यहां पर घर देखे जाते हैं ये बहुत जरूरी है। उसके बाद कौन-कौन से ग्रह, जैसे मैंने अभी नाम लिया, सूर्य सबसे प्रबल। सबसे पहले अगर आपको राजनीति में जाना है तो आप सूर्य को देखें।
सूर्य प्रभावशाली, पराक्रम, कॉन्फिडेंस और लीडरशिप क्वालिटी को दर्शाता है। अगर आपका सूर्य मजबूत है तो आप राजनीति के लिए उपयुक्त हैं। अगर आपका सूर्य कमजोर है, नीच का है, कंबस्ट है, अस्त है, आप राजनीति के लिए बिल्कुल भी अप्रोप्रिएट नहीं है। कुंडली में अगर आपका सूर्य दसवें घर में स्वराशि का या उच्च का होकर बैठ जाए तो राजनीति यहां पर कंफर्म कर देता है। सूर्य के सी साथ राहु का सहयोग, जो जैसा मैंने अभी बताया था, राहु बहुत इंपॉर्टेंट ग्रह है। राहु का सहयोग अगर मिल जाए तो यहां पर राजनीति में कदम को आपको सफलता की तरफ ले जाने का काम राहु करता है। राहु मान सम्मान दिलाता है, राहु औहदा दिलाता है, राहु पद दिलाता है। राहु राजनीति के लिए सबसे अच्छा ग्रह माना जाता है। सूर्य का साथ गुरु, गु, सूर्य को गुरु का साथ मिल जाए तो आप और ज्यादा अच्छा राजनीति में यहां पर कर सकते हैं। सूर्य के ही साथ शनि और मंगल ग्रह को हम नेग्लेक्ट यहां पर नहीं कर सकते हैं। तो मंगल की स्थिति जानना बहुत ज्यादा जरूरी होता है, क्योंकि मंगल आपके समाज में आप किस तरह से काम करते हैं उसको दर्शाता है। लोगों के हितों के लिए सेवा भाव जिसको मैंने कहा था, मंगल उसको दर्शाता है, जन कल्याण को दर्शाता है। तो आपका मंगल किस प्रकार से काम कर रहा है, दसवें घर में है या नहीं है, उसका भी प्रभाव यहां पर जरूर पड़ता है। और शनि, शनि जो कि जनता के हितैषी होते हैं, जनता के लिए काम करते हैं, जनता ही शनि है। तो इसीलिए अगर आप राजनीति नेता हैं तो आपके लिए शनि का काम कौन कर रहा है? जनता कर रही है। पब्लिक का सपोर्ट नहीं होगा, शनि का साथ नहीं मिलेगा तो राजनीति में करियर नामुमकिन है। तो इसीलिए सूर्य और शनि का मजबूत होना नेसेसरी है, राहु और मंगल का साथ मिलना नेसेसरी है। तो इसीलिए ये चार पांच ग्रह जो हैं यहां पर जरूर देखे जाते हैं, जो कि आपके राजनीति, राजनीतिक करियर को मजबूत बनाते हैं। राहु और सूर्य का जो संबंध है वो बहुत ज्यादा सर्वश्रेष्ठ बनाता है राजनीति में। राहु और सूर्य एक अपने अपने रोल को प्ले करते हैं। सूर्य आत्मा का कारक है, सूर्य आत्मा का कारक है, समाज में उच्च पद दिलाता है और समाज में एक, जैसे मैंने कहा, लीडरशिप क्वालिटी देता है। तो आप किसी चीज को किस लेवल तक होल्ड कर सकते हैं, कहां तक लेके जा सकते हैं, इसका जो संबंध होता है वो सूर्य से होता है। और राहु नीतियों का काम करता है, राहु चालाकी देता है, राहु चतुराई देता है, राहु काम करने के लिए आपको आगे लेके जाता है। ग्रह कितने होते हैं? सात।
राहु और केतु ग्रह को आगे और पीछे लेके जाने का काम करते हैं। राहु और केतु ग्रहों में शामिल नहीं होते हैं। सूर्य से लेके शनि तक के बीच में जो सात ग्रह हैं वो एक्चुअली रोल प्ले करते हैं और राहु और केतु उस रोल को मजबूत और कमजोर करने का काम करते हैं। तो सूर्य कितना प्रबल रहेगा और कितना इफेक्टिव रहेगा राजनीति में, इसको प्रबल करने का काम राहु करेगा। अब बात करते हैं नवांश कुंडली की, because नवांश कुंडली और दशमांश कुंडली को देखे बिना अगर आपने किसी को बोल दिया कि आपका राजनीति में करियर है तो वो आपने पूरी तरह से एनालिसिस नहीं किया है, आधा एनालिसिस ही हुआ है। मान लीजिए आपकी लग्न कुंडली मजबूत है पर दशमांश में शनि की स्थिति खराब है तो आप पूरी तरह से सफल नहीं हो सकते। ऐसा ही केस आया था, एक व्यक्ति जज की पोजीशन तक जा सकता था लग्न कुंडली से, पर दशमांश में उसका शनि कमजोर हो गया और दशमांश में शनि कमजोर होने के कारण व्यक्ति को सरकारी नौकरी तो मिली पर वो क्लर्क तक ही जा पाया, वो आगे नहीं जा पाया। तो इसीलिए दशमांश कुंडली और नवांश कुंडली देखना अनिवार्य हो जाता है। दशमांश कुंडली और नवांश कुंडली से आप निर्णय पे पहुंच सकते हैं कि व्यक्ति किस तरह से सम्मान पाएगा, कितना सम्मान पाएगा, कितनी प्रसिद्धि पाएगा और जो सफलताएं उन्हें मिलेगी वो किस लंबे अंतराल तक मिलेगी, ये देखना अनिवार्य है। आप एक बार राजनीति में आए, आपने चुनाव जीत लिया, पांच साल तक के लिए आप बन गए, अब उसके बाद आप कंटिन्यू करेंगे या नहीं करेंगे, ये योग देखने भी बहुत ज्यादा जरूरी है। तो इसलिए नवांश कुंडली और दशमांश कुंडली का अध्ययन करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है और साथ ही साथ दशा, महादशा, सूक्ष्म दशा का अध्ययन करना भी बहुत ज्यादा जरूरी होता है। इसके अलावा और कौन-कौन से योग हैं जो कि आपको राजनीति में करियर के लिए मदद कर सकते हैं। नेतृत्व के लिए आप देखिए कि राहु, आ, मैंने आपको जैसे बोला, सूर्य सबसे पहले, सूर्य के साथ बुध का योग, बुधादि योग, वक्ता अच्छा हो जाता है इंसान, बोलने की वाणी बहुत अच्छी होती है, लोग बात पे ही चल जाते हैं जब सूर्य बुध की युति बन जाए और सूर्य अच्छा हो जाए, साथ में गुरु और चंद्रमा का सहयोग मिल जाए तो यहां पर धन भाव और छठा भाव अगर एक हो जाए तो फिर कहना ही क्या। ऐसे व्यक्ति राजनीति में चलते जाते हैं और बहुत आगे तक जाते हैं, बहुत लंबे अंतराल तक उनकी लोकप्रियता बनी रहती है, लोग उनको मरने के बाद भी याद करते हैं। इस तरह का उनका वर्चस्व राजनीति में बन जाता है, इस तरह का होल्ड उनका राजनीति में बन जाता है। अगर कोई कर्क लग्न की कुंडली है, कोई कर्क लग्न की कुंडली है और दशमेश मंगल दूसरे भाव में स्थित है जो कि धन भाव, शनि लग्न में, शनि लग्न में ध्यान रखना, कर्क लग्न की कुंडली शनि लग्न में आ चुके हैं यहां पर, और छठे भाव में राहु, जो कि सेवा भाव है आपका, तथा लग्नेश की दृष्टि के साथ सूर्य बुध यहां पर पांचवें घर में और ग्यारहवें घर में बैठ जाएं तो फिर राजनीति में करियर कंफर्म है, यश की प्राप्ति होगी ही होगी। ये बहुत ही अच्छा एक सुंदर योग बनता है और इस तरह के योग के इंसान को राजनीति में जाने से कोई रोक नहीं सकता है। तो ये कुछ विशेष योग थे जिसके कारण आप राजनीति में जा सकते हैं, आप राजनीति में करियर बना सकते हैं, आप राजनीति में किस लेवल तक जा सकते हैं, इसका अध्ययन कुंडली में लग्न से, नवांश से, दशमांश से ही किया जा सकता है। और कौन-कौन से ग्रह मैंने आपको बताए वो आप अपने कुंडली में देख सकते हैं, कितने मजबूत हैं, कितने कमजोर हैं, किस लेवल पे उनका इफेक्ट पड़ रहा है, उसके आधार पर आप अपनी कुंडली में नवांश, दशमांश और लग्न कुंडली को देख के आप देख सकते हैं कि कुंडली में ग्रह किस प्रकार से चल रहे हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं इस वीडियो में जो जानकारी मैंने आपको दी ये आपको काफी मदद करेगी और आप इस माध्यम से देख सकते हैं कि क्या आप राजनीति में जा सकते हैं या नहीं जा सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मुझसे अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाएं और जानें कि अपने आ, आप राजनीति के लिए परफेक्ट हैं या नहीं है, आप मुझे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, यूट्यूब पे मैसेज कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। इसके अलावा दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग वीडियो का लाभ ले पाएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को देख के कुछ समझ पाएं, कुछ सीख पाएं और आगे बढ़ पाएं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपका भी कोई टॉपिक है, कोई स्पेसिफिक टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं, आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं उस टॉपिक के ऊपर भी आपके लिए वीडियो प्रस्तुत करूंगा। धन्यवाद।